ओम शांति। आज 9 मई 2021 के अव्यक्त मधुर महावाक्य, और ये अव्यक्त मधुर महावाक्य अव्यक्त बाप दादा ने 27 दिसंबर 1987 को सुनाए थे, जिसमें विशेष बाबा ने निश्चय बुद्धि विजय रत्न की निशानियां बताई है। 8 मुख्य निशानियां बताई है कि निश्चय बुद्धि आत्मा का रूहानी नशा कैसा होता है, श्रेष्ठ स्वमान कैसा होता है, उनकी स्थिति कैसे होती है। ये सब बातों को बाबा ने बहुत डिटेल से स्पष्ट किया है। साथ ही साथ बाबा ने बताया कि निश्चय बुद्धि आत्मा की आंतरिक अवस्था कैसी होती है, उसकी भाषा क्या होती है, उसके दृष्टि कैसी होती है, तीनों कालों को देख सके ऐसी दृष्टि होती है। और फिर बाबा ने कहा अगर किसी से भी पूछा जाए निश्चय बुद्धि हो तो सभी हाँ कहेंगे, क्योंकि निश्चय ये ब्राह्मण जीवन का फाउंडेशन है। परंतु जिस तरह दुनिया के अंदर भी अलग अलग प्रकार के तूफान आते, कभी वायु का, कभी समुद्र का, ठीक इसी तरह यहाँ पर भी बच्चों के सामने माया अनेक प्रकार के तूफान लाती है। कभी संस्कारों का तूफान आता, कभी स्वभाव का तूफान आता, अलग अलग प्रकार के, कभी परिस्थितियों का तूफान आता है, कभी माया का तूफान आता है। तो ये अलग अलग तूफान माया ले आती है और ऐसे समय पर ही बच्चों की परीक्षा होती है। जिस तरह तेज तूफान होते हैं तो बड़े बड़े वृक्ष भी उखड़ जाते हैं, लेकिन यहाँ बाबा कहे उखड़ते कम है लेकिन हिलते ज्यादा है। लेकिन एक बार हिले तो भी फाउंडेशन तो कमजोर हो ही गया। तो इसीलिए बाबा कहे जो हिलता है अर्थात वो जन्म जन्म की श्रेष्ठ प्रारब्ध से हिल जाता है। इसीलिए बच्चों को कोई भी परिस्थिति में अपनी स्थिति को इतनी मजबूत रखना है कि भीतर से माया उनको हिला ना सके और सदा खुश रहे, दिल पसंद, लोक पसंद और बाप पसंद। ये तीनों सर्टिफिकेट सहजता से हर तूफान को पास करके प्राप्त कर ले।
तो ये थे आज के बाबा के महावाक्यों के साथ। बाकी निश्चय बुद्धि विजय आत्माओं की निशानियां विस्तृत रूप से सुनेंगे। ओम शांति। निश्चय बुद्धि विजय रत्नों की निशानियां। आज बाप दादा अपने चारों ओर के निश्चय बुद्धि विजयी बच्चों को देख रहे हैं। हर एक बच्चे के निश्चय की निशानियां देख रहे हैं। निश्चय की विशेष निशानियां। पहली, जैसा निश्चय वैसा कर्म। मनुष्य के कर्म उसके अंदर की दृढ़ता कहो निश्चय के आधार पर होते हैं। वाणी में हर समय चेहरे पर रूहानी नशा दिखाई देगा। दूसरी निशानी, हर कर्म संकल्प में विजयी सहज प्रत्यक्ष फल के रूप में अनुभव होगी। मेहनत के रूप में नहीं, लेकिन प्रत्यक्ष फल व अधिकार के रूप में विजयी अनुभव हो। तो हर कर्म और संकल्प में विजयी आत्मा। तीसरी निशानी, अपने श्रेष्ठ भाग्य, श्रेष्ठ जीवन व बाप और परिवार के संबंध संपर्क द्वारा 1% भी संशय संकल्प मात्र भी नहीं होगा। अपने श्रेष्ठ भाग्य, श्रेष्ठ जीवन, बाप या परिवार, संकल्प मात्र भी संशय नहीं होगा। चौथी निशानी, क्वेश्चन मार्क समाप्त, हर बात में बिंदु बन बिंदु लगाने वाले होंगे। संशय बुद्धि नहीं तो नेचुरल है, कोई क्वेश्चन भी नहीं। हर बात में बिंदु बिंदु बन बिंदु लगाते हुए बिंदु बाप को याद करने वाले। पांचवी निशानी, निश्चय बुद्धि हर समय अपने को बेफिक्र बादशाह सहज स्वतः अनुभव करेंगे। बेफिक्र बादशाह अर्थात बार बार स्मृति लाने की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। मैं बादशाह हूं ये कहने की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, लेकिन सदा स्थिति के श्रेष्ठ आसन वह सिंहासन पर स्थित है ही है। बेफिक्र बादशाह के श्रेष्ठ आसन, श्रेष्ठ स्थिति वह सिंहासन पर सदा स्थित है ही है। जैसे लौकिक जीवन में कोई भी परिस्थिति प्रमाण स्थिति बनती है, चाहे दुख की चाहे सुख की, उस स्थिति की अनुभूति में स्वतः ही रहते हैं। बार बार मेहनत नहीं करते, मैं सुखी हूं व मैं दुखी हूं। बेफिक्र बादशाह की स्थिति का अनुभव स्वतः सहज होता है। अज्ञानी जीवन में परिस्थितियों प्रमाण स्थिति बनती है, लेकिन शक्तिशाली अलौकिक ब्राह्मण जीवन में परिस्थिति प्रमाण स्थिति नहीं बनती। लेकिन बहुत सुंदर बात बाबा ने कही, लेकिन बेफिक्र बादशाह की स्थिति वह श्रेष्ठ स्थिति बाप दादा द्वारा प्राप्त हुई नॉलेज की लाइट माइट द्वारा, याद की शक्ति द्वारा, जिसको कहेंगे ज्ञान और योग की शक्तियों का वर्षा बाप द्वारा मिलता है। तो ब्राह्मण जीवन में बाप के वर्षे द्वारा ये श्रेष्ठ स्थिति नॉलेज की लाइट माइट और याद की शक्ति द्वारा वर्षे के रूप में मिली है। तो ब्राह्मण जीवन में बाप के वर्षे द्वारा व सतगुरु के वरदान द्वारा व भाग्य विधाता द्वारा प्राप्त हुए श्रेष्ठ भाग्य द्वारा स्थिति प्राप्त होती है। ये स्थिति हमें वर्षे के रूप में, सतगुरु के वरदान के रूप में या भाग्य विधाता द्वारा श्रेष्ठ भाग्य प्राप्त हुआ है, उसी के आधार पर हमारी स्थिति बनी है। अगर परिस्थिति के आधार पर स्थिति है तो शक्तिशाली कौन हुआ? परिस्थिति पावरफुल हो जाएगी ना। और परिस्थिति के आधार पर स्थिति बनाने वाला कभी भी अचल अडोल नहीं रह सकता। जैसे अज्ञानी जीवन में अभी अभी देखो बहुत खुशी में नाच रहे हैं और अभी अभी उल्टे सोए हुए हैं। तो अलौकिक जीवन में ऐसी हलचल वाली स्थिति नहीं होती। परिस्थिति के आधार पर नहीं, लेकिन अपने वर्षे और वरदान के आधार पर, बाप द्वारा मिला वर्षा और वरदान के आधार पर वह अपनी श्रेष्ठ स्थिति के आधार पर परिस्थिति को भी परिवर्तन करने वाला। परिस्थिति प्रमाण स्थिति नहीं, लेकिन जो वर्षे और वरदान के आधार पर श्रेष्ठ स्थिति प्राप्त हुई है तो वो श्रेष्ठ स्थिति के आधार पर परिस्थिति को भी परिवर्तन करने वाला हो। तो निश्चय बुद्धि इस कारण सदा बेफिक्र बादशाह है, क्योंकि फिक्र होता है कोई अप्राप्ति व कमी होने के कारण। अगर सर्व प्राप्ति स्वरूप मास्टर सर्वशक्तिवान है तो फिक्र किस बात का रहा? फिर छठी निशानी, निश्चय बुद्धि अर्थात बाप पर बलिहार जाने वाले। बलिहार अर्थात सर्वंश समर्पित।
सर्वंश समर्पित माना सर्ववंश सहित समर्पित। कितने वंश है? चाहे देह भान में लाने वाले विकारों का वंश, चाहे देह के संबंधों का वंश, चाहे देह के विनाशी पदार्थों की इच्छाओं का वंश, ये तीनों वंश सहित समर्पित। सर्व वंश में ये सब आ जाता है। कौन से कौन से बताए? विकारों का वंश, देह के संबंधों का वंश और देह के विनाशी पदार्थों की इच्छाओं का वंश। सर्ववंश में ये सब आ जाता है। सर्वंश समर्पित व सर्वंश त्यागी एक ही बात है। समर्पित होना इसको नहीं कहा जाता कि मधुबन में बैठ गए व सेवा केंद्रों पर बैठ गए। यह भी एक सीढ़ी है जो सेवा अर्थ अपने को अर्पण करते हैं। ये पहली सीढ़ी है जो सेवा अर्थ अपने को अर्पण किया, लेकिन सर्वंश अर्पित ये सीढ़ी की मंजिल है, फाइनल स्टेज है। स्वयं को अर्पित करना फिजिकली सेवा अर्थ, ये पहली सीढ़ी है, और सर्वंश अर्पित होना अर्थात वो सीढ़ी की फाइनल स्टेज है। एक सीढ़ी चढ़ गए लेकिन मंजिल पर पहुंचने वाले निश्चय बुद्धि की निशानी है तीनों ही वंश सहित अर्पित, विकारों का, देह के संबंधों का, इच्छाओं का, तीनों ही वंश सहित अर्पित। ये है निश्चय बुद्धि आत्माओं की निशानी। तीनों ही बातें स्पष्ट जान गए ना। वंश तब समाप्त होता है जब स्वप्न व संकल्प में भी अंश मात्र नहीं। अगर अंश है तो वंश पैदा हो ही जाएगा। इसीलिए सर्वंश त्यागी की परिभाषा अति गुह्य है, यह भी कभी सुनाएंगे। अच्छा, सातवीं निशानी, निश्चय बुद्धि सदा बेफिक्र, निश्चिंत होगा। हर बात में विजय प्राप्त होने के नशे में निश्चित अनुभव करेगा। निश्चिंत होगा और निश्चित अनुभव करेगा विजय प्राप्त होने में। तो निश्चय, निश्चिंत और निश्चित यह हर समय अनुभव कराएगा। खुद तो करेगा ही, लेकिन दूसरों को भी ये अनुभव कराएगा।
तो हर बात में विजय प्राप्त होने के नशे में निश्चित अनुभव करेगा और निश्चय, निश्चिंत और निश्चित यह हर समय अनुभव कराएगा। आठवीं निशानी, वह सदा स्वयं भी नशे में रहेंगे और उनके नशे को देख दूसरों को भी ये रूहानी नशा अनुभव होगा। औरों को भी रूहानी नशे में बाप की मदद से स्वयं की स्थिति से अनुभव कराएगा। बाप की मदद और स्वयं की स्थिति से अनुभव कराएगा। फिर बहुत अच्छी बात बाबा आगे स्पष्ट करते हैं। ये तो हुई निश्चय बुद्धि विजयी आत्माओं की निशानियां। अब बाबा कहें निश्चय बुद्धि की वह रूहानी नशे में रहने वाले के जीवन की विशेषताएं क्या होगी। ऐसे निश्चय बुद्धि व रूहानी नशे में जो रहता है उसके जीवन की विशेषताएं क्या होगी। पहली बात, जितना ही श्रेष्ठ नशा उतना ही निमित्त भाव हर जीवन के चरित्र में होगा। पूरा चरित्र उसका निमित्त निर्माण, निमित्त भाव की विशेषता के कारण निर्माण बुद्धि, बुद्धि पर ध्यान देना। जितनी निर्माण बुद्धि होगी उतना निर्माण करते रहेंगे। निर्माण करते रहेंगे यानी नव निर्माण कहते हो ना, तो नव निर्माण करने वाली बुद्धि होगी। तो निर्माण भी होंगे, नव निर्माण भी करेंगे। ये उसकी जीवन की विशेषता। जहां यह विशेषता है उसको ही कहा जाता निश्चय बुद्धि विजयी। निमित्त, निर्माण और निर्माण, ये उसके चरित्र में, ये उसके जीवन की विशेषता है। अच्छा, निश्चय बुद्धि की भाषा क्या होगी? बहुत सुंदर बात यहाँ भी कही है। निश्चय बुद्धि की भाषा में सदा मधुरता तो कॉमन बात है, लेकिन उदारता होगी। इस बात की उदारता? उदारता का अर्थ है सर्व आत्माओं के प्रति आगे बढ़ाने की उदारता हो। पहले आप, मैं मैं नहीं। उदारता अर्थात दूसरे को आगे रखना। जैसे ब्रह्मा बाप ने सदैव पहले जगत अम्बा व बच्चों को रखा, मेरे से भी तीखी जगत अम्बा है, मेरे से भी तीखे ये बच्चे हैं, ये उदारता की भाषा है।
और जहां उदारता है, स्वयं के प्रति आगे रहने की इच्छा नहीं है, वहां ड्रामा स्वतः ही मन इच्छित फल प्राप्त हो ही जाता है। वहां ड्रामा अनुसार स्वतः ही मन इच्छित फल प्राप्त हो ही जाता है। जितना स्वयं इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति में रहते, उतना बाप और परिवार अच्छा योग्य समझ उसको ही पहले रखते हैं। तो पहले आप मन से कहने वाले पीछे रह नहीं सकते। वह मन से पहले आप कहता तो सर्व द्वारा पहले आप हो ही जाता है, लेकिन इच्छा वाला नहीं होता। इच्छा वाला पहले आप या पहले आप नहीं करता दूसरों को और पहले मैं करता है। तो निश्चय बुद्धि की भाषा सदा उदारता वाली भाषा, संतुष्टता की भाषा, सर्व के कल्याण की भाषा, ऐसी भाषा वाले को कहेंगे निश्चय बुद्धि विजयी। मधुरता तो कॉमन बात है, उदारता वाली, दूसरों को पहले आप करना, संतुष्टता की भाषा और सर्व के कल्याण की भाषा, उसको कहेंगे निश्चय बुद्धि विजयी। निश्चय बुद्धि तो सभी हो ना, क्योंकि निश्चय ही फाउंडेशन है, ब्राह्मण जीवन का फाउंडेशन ही निश्चय है। लेकिन जब परिस्थितियों का, माया का, संस्कारों का, भिन्न भिन्न स्वभावों का तूफान आता है, तब मालूम पड़ता है निश्चय का फाउंडेशन कितना मजबूत है। जैसे इस पुरानी दुनिया में भिन्न भिन्न प्रकार के तूफान आते हैं ना, कभी वायु का, कभी समुद्र का, ऐसे यहाँ भी भिन्न भिन्न प्रकार के तूफान आते हैं। परिस्थितियों का, माया का, स्वभाव का, संस्कारों का तूफान क्या करता है? पहले तो उड़ाता है, फिर फेंकता है। तो यह तूफान भी, माया कितनी चतुर है, यह तूफान भी पहले तो अपनी तरफ मौज में उड़ाते हैं, अल्पकाल के नशे में ऊंचे ले जाते हैं, क्योंकि माया भी जान गई है कि बिना प्राप्ति ये मेरे तरफ होने वाले नहीं है। तो पहले आर्टिफिशियल प्राप्ति में ऊपर उड़ाती है, फिर नीचे गिरती कला में ले आती है। चतुर है ना।
तो निश्चय बुद्धि की नजर त्रिनेत्री होती है, पहले से ही माया को परख लेना होता है। तीसरे नेत्र से तीनों कालों को देख लेते हैं, इसलिए कभी धोखा नहीं खा सकते। तो निश्चय की परख तूफान के समय होती है। जैसे तूफान बड़े बड़े पुराने वृक्ष के फाउंडेशन को उखाड़ लेते हैं, तो यह माया के तूफान भी निश्चय के फाउंडेशन को उखेड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन रिजल्ट में उखेड़ते कम है। माया इतना उखाड़ नहीं पाती है, कम, हिलते ज्यादा है। हिलने से भी फाउंडेशन कच्चा हो जाता है। तो ऐसे समय पर अपने निश्चय के फाउंडेशन को चेक करो। वैसे कोई से भी पूछेंगे निश्चय पक्का है तो क्या कहेंगे? बहुत अच्छा भाषण करेंगे, अच्छा भी है निश्चय में रहना, लेकिन समय पर अगर निश्चय हिलता भी है, गहरी बात बाबा ने बताई, समय पर अगर निश्चय हिलता भी है तो निश्चय का हिलना अर्थात जन्म जन्म की प्रारब्ध से हिलना। इसलिए तूफानों के समय चेक करो, कोई हद का मान शान न दे, वह व्यर्थ संकल्पों के रूप में माया का तूफान आए। मान शान नहीं मिला तो व्यर्थ संकल्प शुरू हो गए, तो व्यर्थ संकल्पों के रूप में माया के तूफान आए। जो चाहना रखते हो वह चाहना अर्थात इच्छा पूर्ण न हो, ऐसे टाइम पर जो निश्चय है कि मैं समर्थ बाप की समर्थ आत्मा हूं, वह याद रहता है, वह व्यर्थ समर्थ के ऊपर विजयी हो जाता है। क्या होता है? समर्थ बाप की समर्थ आत्मा हूं, ये याद रहता है, या समर्थ के ऊपर व्यर्थ विजयी हो जाता है? अगर व्यर्थ विजयी प्राप्त कर लेता है तो निश्चय का फाउंडेशन हिलेगा ना। समर्थ के बजाय अपने को कमजोर आत्मा अनुभव करेगा, दिल शिकस्त हो जाएंगे। इसलिए कहते हैं कि तूफान के समय चेक करो। हद का मान शान मैंपन रूहानी शान से नीचे ले आता है। हद का मान शान मैंपन रूहानी शान से नीचे ले आता है। हद की कोई भी इच्छा, हद की कोई भी इच्छा, इच्छा मात्रम अविद्या के निश्चय से नीचे ले आती है।
हद की कोई भी इच्छा, इच्छा मात्रम अविद्या के निश्चय से नीचे ले आती है। तो निश्चय का अर्थ यह नहीं कि मैं शरीर नहीं, मैं आत्मा हूं, लेकिन कौन सी आत्मा? वह नशा, वह स्वमान समय पर अनुभव हो, इसको कहते हैं निश्चय बुद्धि विजय। कोई पेपर है ही नहीं और कहे मैं तो पास विथ ऑनर हो गया, तो कोई उसको मानेगा? सर्टिफिकेट चाहिए ना। कितना भी कोई पास हो जाए, डिग्री ले लेवे, लेकिन जब तक सर्टिफिकेट नहीं मिलता है तो वैल्यू नहीं होती। पेपर के समय पेपर दे, पास हो, सर्टिफिकेट ले, इसे बाप से, परिवार से, तब उसको कहेंगे निश्चय बुद्धि विजयी। समझा? तो फाउंडेशन को भी चेक करते रहो। निश्चय बुद्धि की विशेषता सुनी ना, जैसा समय वैसे रूहानी नशा जीवन में दिखाई दे। सिर्फ अपना मन खुश न हो, लेकिन लोग भी खुश हो, सभी अनुभव करे कि हाँ, ये नशे में रहने वाली आत्मा है। सिर्फ मन पसंद नहीं, लेकिन लोग पसंद, बाप पसंद, इसको कहते हैं विजय। अच्छा, सर्व निश्चय बुद्धि विजय रत्नों को, सर्व निश्चिंत बेफिक्र बादशाह बच्चों को, सर्व निश्चित विजयी के नशे में रहने वाले रूहानी आत्माओं को, सर्व तूफानों को पार कर तोहफा अनुभव करने वाले विशेष आत्माओं को, सदा अचल अडोल एक रस स्थिति में स्थित रहने वाले निश्चय बुद्धि बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। विदेशी भाई बहनों से बाप दादा की मुलाकात है। अपने को समीप रत्न अनुभव करते हो। समीप रत्न की निशानी क्या है? वह सदा सहज और स्वतः ज्ञानी तू आत्मा, योगी तू आत्मा, गुण मूर्त, सेवाधारी अनुभव करेंगे। चारों ही सब्जेक्ट में बैलेंस, ज्ञानी तू आत्मा, योगी तू आत्मा, गुण मूर्त, सेवाधारी अनुभव करेंगे। समीप रत्न के हर कदम में ये चारों ही विशेषताएं सहज अनुभव होगी, एक भी कम नहीं होंगी। ज्ञान में कम हो, योग में तेज हो, या दिव्य गुणों की धारणा में कमजोर हो, वह सब में सदा ही सहज अनुभव करेगा।
समीपत्व, किसी भी बात में मेहनत नहीं अनुभव करेंगे, लेकिन सहज सफलता अनुभव करेंगे, क्योंकि बाप दादा बच्चों को संगम युग पर मेहनत से ही छुड़ाते हैं। 63 जन्म की मेहनत की है ना, चाहे शरीर की मेहनत की, चाहे मन की मेहनत की, बाप को प्राप्त करने के लिए भिन्न भिन्न साधन अपनाते रहे, तो यह मन की मेहनत की। और धन की भी देखो, जो सर्विस करते हो, जिसको बाप दादा नौकरी कहते हैं, उसमें भी देखो कितनी मेहनत करते हो, उसमें भी तो मेहनत लगती है ना। और अभी आधा कल्प के लिए ये नौकरी नहीं करेंगे, अभी आधा कल्प के लिए कोई नौकरी नहीं। तो बाबा कहे और अभी आधा कल्प के लिए ये नौकरी नहीं करेंगे, इससे भी छूट जाएंगे। न लौकिक नौकरी करेंगे न भक्ति करेंगे, दोनों से मुक्ति मिल जाएगी। अभी भी देखो, चाहे लौकिक कार्य करते भी हो, लेकिन ब्राह्मण जीवन में आने से लौकिक कार्य करते हुए भी अंतर लगता है ना। अभी यह लौकिक कार्य करते भी डबल लाइट रहते हो, क्यों? क्योंकि लौकिक कार्य करते भी यह खुशी रहती है कि यह कार्य अलौकिक सेवा के निमित्त कर रहे हैं। अपने मन की तो इच्छाएं नहीं है ना, तो जहां इच्छा होती है वहां मेहनत लगती है। अभी निमित्त मात्र करते हो क्योंकि मालूम है कि तन मन धन तीनों लगाने से एक का पदम गुना अविनाशी बैंक में जमा हो रहा है, फिर जमा किया हुआ खाते रहना। पुरुषार्थ से योग लगाने का, ज्ञान सुनने सुनाने का, इस मेहनत से भी छूट जाएंगे। कभी कभी क्लासेस सुनकर थक जाते हो ना, पूछते बाबा, वहां तो लौकिक राजनीतिक पढ़ाई भी जो होगी ना, वह भी खेल खेल में होगी। लक्ष्मी नारायण जैसे या प्रिंस प्रिंसेस जो राजनीतिक पढ़ाई पढ़ेंगे वह भी खेल खेल में होगी। इतने किताब नहीं याद करने पड़ेंगे, सब मेहनत से छूट जाएंगे। कईयों को पढ़ाई का भी बोझ होता है। संगम युग पर मेहनत से छूटने के संस्कार भरते, चाहे माया के तूफान आते भी हैं, लेकिन यह माया से विजय प्राप्त करना भी एक खेल समझते, मेहनत नहीं। खेल में भी क्या होता है, जीत प्राप्त करना होता है ना।
तो माया से भी विजय प्राप्त करने का खेल करते हो। खेल लगता है या बड़ी बात लगती है? जब मास्टर सर्वशक्तिवान स्टेज पर स्थित होते हो तो खेल लगेगा और ये चैलेंज करते हो कि आधा कल्प के लिए विदाई लेकर जाओ, तो विदाई समारोह मनाने आती है, लड़ने नहीं आती है। माया भी अभी विदाई समारोह मनाने आती है, लड़ने नहीं आती है। विजयी रत्न हर समय हर कार्य में विजयी है। विजयी हो ना? सभी ने कहा हाँ जी। तो वहां जाकर भी हाँ जी करना। फिर भी अच्छे बहादुर हो गए हैं। पहले थोड़े जल्दी घबरा जाते थे, अभी बहादुर हो गए हैं, अभी अनुभवी हो गए हैं, तो अनुभव की अथॉरिटी वाले हो गए, परखने की भी शक्ति आ गई है, इसलिए घबराते नहीं है। अनेक बार के विजयी थे, है और रहेंगे। यही स्मृति सदा रखना। वरदान भी मिल गया, अनेक बार के विजयी थे, है और रहेंगे, यही स्मृति सदा रखना। अच्छा, फिर विदाई के समय दादियों से, उसमें भी दादी जानकी बम्बई से 3-4 दिन का चक्कर लगा कर आई है, अभी से ही चक्रवर्ती बन गई। अच्छा है, यहाँ भी सेवा है, वहां भी सेवा है, जहाँ गई थी वहां भी सेवा की, यहाँ रहते भी सेवा करते और जहाँ जाते वहां भी सेवा हो जाती। सेवा का ठेका बहुत बड़ा लिया है। बड़े ठेकेदार हो ना, छोटे छोटे ठेकेदार तो बहुत हैं, लेकिन बड़े ठेकेदार को बड़ा काम करना पड़ता है। फिर दादी ने कहा, बाबा आज मुरली सुनते बहुत मजा आया। यही मजा, बाबा ने कहा, अच्छा है आप लोग कैच करके औरों को क्लियर कर सकते हो, सभी तो एक जैसे कैच नहीं कर सकते। जैसे जगदम्बा मुरली सुनकर क्लियर करके सहज करके सभी को धारण कराती रही, ऐसे अभी आप निमित्त हो। कोई नए नए तो समझ भी नहीं सकते हैं, लेकिन बाप दादा सिर्फ सामने वालों को नहीं देखते, जो बैठे हैं सभा में उन्हें ही नहीं देखते, सभी को सामने रखते हैं। फिर भी सामने अनन्य होते हैं तो उन्हों के प्रति निकलता है। आप लोग तो पढ़कर भी कैच कर सकते हो। अच्छा, आज का मधुर वरदान, व्यर्थ की लीकेज को समाप्त कर समर्थ बनने वाले कम खर्च बाला नशीन भव। संगम युग पर बाप दादा द्वारा जो भी खजाने मिले हैं उन सर्व खजानों को व्यर्थ जाने से बचाओ।
तो कम खर्च बाला नशीन बन जाएंगे। व्यर्थ से बचाव करना अर्थात समर्थ बनना। जहां समर्थी है वहां व्यर्थ जाए यह हो नहीं सकता। अगर व्यर्थ की लीकेज है तो कितना भी पुरुषार्थ करो, मेहनत करो, लेकिन शक्तिशाली बन नहीं सकते। इसलिए लीकेज को चेक कर समाप्त करो तो व्यर्थ से समर्थ हो जाएंगे। इसलिए बाबा ने कहा व्यर्थ की लीकेज को समाप्त कर समर्थ बनने वाले कम खर्च वाला नशीन। आज का स्लोगन है, प्रवृत्ति में रहते संपूर्ण पवित्र रहना, यही योगी व ज्ञानी तू आत्मा की चैलेंज है। प्रवृत्ति में रहते संपूर्ण पवित्र रहना, यही योगी व ज्ञानी तू आत्मा की चैलेंज है। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com/tvpeaceofmind. Just a click for a peaceful life.